इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम इस दवा का इस्तिमाल करने से मिचली आना, ओल्टी, सीने में जलन, पेट में दर्द, डायरिया, दस्त, बूख में कमी, और मुह सूखना जैसे कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। अगर इन में से किसी भी साइड इफेक्ट से आप परेशान हैं या समय के साथ वह ठीक ही होते हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। इनसाइड इफेक्ट को कम करने के या उनकी रोक थाम के तरीकों से आपका डॉक्टर आपकी मदद कर सकता है। हो सकता है यह दवाहर किसी के लिए उचित ना हो। इसे लेने से पहले, अगर आपको दिल, किड अपनी या लिवसे संबंदित कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह आपके लिए सुरक्षित है, अपने डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताएं, जिनका इस्तेमाल आप कर रहे हैं। ग इसके अलावा, यह मानस्पेशियों की अकढ़न या एंठन से असरदार धंग से राहत देता है, जिससे मानस्पेशियों की मूबमेंट में सुधार होता है. यह मस्तिश्क में कुछ ऐसे रसायनों को ब्लॉक करती है, जिनसे दर्द और बुखार उत्पन होते हैं. अधिक्तम फाइदे के लिए इसे डॉक्टर के बताय दिशानिरदेश के अनुसार ही लें. आवश्यक्ता से अधिक या अधिक समय तक यह न लें क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है. आमतोर पर आपको सबसे कम पौवा वाली डोज लेनी चाहिए जो थोड़े समय के लिए सही धंग से असर करे. यह आपको रोजमर्रा के कामों को आसानी से करने में और एक बहतर जीवन जीने में मदद करेगा. मोबिजोक्स टेबलेट के साइड इफेक्ट इस दवा से होने वाले अधिकांच साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्थ हो जाते हैं. अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षन बिगरने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें. मोबिजोक्स के सामान्य साइड इफेक्ट मिचली आना, उल्टी, सीने में जलन, पेट में दर्द, डायरियाद दस्त, भूख में कमी, मूव में सूखापन, मोबिजोक्स टेबलेट का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुपान की अबधी के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें. इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएं, कुछले या तोडे नहीं. मोबिजोक्स टेबलेट को भूजन के साथ लेना बहतर होता है. वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहु आपका बाद.